Poco F4 device के लिए यहाँ पे एक लेटेस्ट MIUI 14 का स्टेबल अपडेट आ चुका है, जो कि 14.0.7 है और ये प्रोवाइड किया गया है EliteROMLite के तरफ से। और मे बी आपको यू का भी अपडेट मिला होगा, बट मुझे यू से थोड़ा ज़्यादा बेटर ये लगता है क्योंकि यू पूरा का पूरा ऑफिशियल जैसा रहता है, स्टॉक जैसा रहता है, जबकि यहाँ पे कुछ एक्स्ट्रा एडवांटेज भी मिलते हैं इस एलीट के तरफ से। बट क्या कुछ किस तरीके से यहाँ पे देखने को मिलेगा, परफॉर्मेंस और बाकी चीज़ें, वो सब कुछ मैं यहाँ पे आपको जो बताने वाला हूँ, इसलिए लास्ट तक जरूर वॉच करेगा और वीडियो अच्छा लगता है तो लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना ना भूलें। यहाँ पे मैंने डिफरेंट एओडी लगा रखा है क्योंकि यहाँ पे एओडी अनलॉक मिलता है, तो जितना चाहो उतना आप अप्लाई कर सकते हो। ये चीज़ मुझे सबसे अच्छा लगा। यहाँ पे फिलहाल मैं एक थीम अप्लाई कर रखा हूँ जिसकी वजह से आपको एक अलग सा लुक देखने को मिल रहा होगा और आइकन एनिमेशन भी मिल रहा होगा। तो मैं आपको बाद में बता दूंगा कि कौन सा थीम यहाँ पे है। पहले आते हैं सेटिंग के अंदर, जहाँ पे आप देखो माई डिवाइस 14.0.7 देखने को मिलता है, EliteROMLite, जहाँ पे डिटेल एंड इन्फो पे आते हैं तो आपको यहाँ पे सेवन मंथ का सिक्योरिटी पैच देखने को मिलेगा और बाकी कर्नल वगैरह आपको यहाँ पे देखने को मिलता है। और ये एक इंडोनेशिया का जो अपडेट आया था ना, उसी के ऊपर है जो रन कर रहा है, जहाँ पे आप देखो कि आईडी यहाँ पे लिखा हुआ आपको मिल जाता है। बैक आने के बाद स्मूथनेस पूरा का पूरा चाइना जैसा ही फील देता है, जो कि अच्छा लगा। और मल्टी लैंग्वेज सपोर्ट भी आपको यहाँ पे जो देखने को मिलता है एलीट की तरफ से। बाकी वही सेम आपको है जो screen recording, floating window, side bar, memory extension वगैरह देखने को मिलेंगे, जो कि आप यूज कर सकते हो। ऐप्स के अंदर ज़्यादा कुछ नहीं है, लेकिन हाँ इनके आइकन आपको ज़रूर नज़र आ जाते हैं। बैटरी के अंदर इन करने के बाद आप देखो यहाँ पे नॉर्मल ही है, नंबर ऐड नहीं किया गया, बट हेल्थ वगैरह है और चार्ज टुडे वगैरह, ऑप्टिमाइज चार्ज भी मिलता है। और यहाँ पे आपको स्क्रीन ऑन टाइमिंग का फीचर्स भी मिलेगा, जो कि ऑफिशियली रिमूव करा गया है। बाकी फेस अनलॉक फिंगरप्रिंट आपका वर्किंग है और यहाँ पे एलीट का खुद का सिस्टम लॉन्चर देखने को मिलता है, जो कि ज़्यादा मॉडिफाइड नहीं है, लेकिन हाँ थोड़ा बहुत आपको मॉडिफाइड मिल जाता है। जहाँ पे अगर आप आते हो रिसेंट पे तो आईफोन का स्टाइल देखने को मिलेगा, टैब को छोटा बड़ा करने का ऑप्शन मिलेगा, लेकिन इस लॉन्चर के अंदर कहीं पे भी रीस्टार्ट का बटन नहीं दिया गया है, जिसकी वजह से आप जो भी चेंज करोगे ना वो आपको दिखाई नहीं देगा। एक बार सिस्टम को रिबूट करना पड़ेगा, उसके बाद आपको जो चेंज देखने को मिलेगा। और इसका जो लॉन्चर है ना काफ़ी हद तक स्टेबल है और काफ़ी स्मूथ काम करता है। ऐसा लगता है ये डिफॉल्ट इसका खुद का ही है जो ये फीचर्स दिया गया है, जबकि मैंने यहाँ पे आईफोन वाला इनेबल कर रखा है। तो ये चीज़ यहाँ पे मुझे इसका अच्छा लगा। ज़्यादा कस्टमाइजेशन नहीं है, लेकिन एक दो कस्टमाइजेशन नहीं है और प्रॉपर वो काम करते हैं। बाकी साउंड एंड नोटिफिकेशन के अंदर वही नोटिफिकेशन सेट का ऑप्शन मिल जाता है, लॉक का ऑप्शन मिल जाता है और वही सारे कॉमन ऑप्शन आपको यहाँ पे देखने को मिल जाते हैं। और यहाँ पे डिस्प्ले पे आपका डार्क मोड वर्किंग है, एक्स्ट्रा डीम आपको देखने को मिलेगा। यहाँ पे 120 का ऑप्शन है और एआई इंजन वगैरह भी आपको देखने को मिल जाते हैं, जो कि आपके वर्किंग रहते हैं। यहाँ पे आओगे ऑलवेज ऑन के ऊपर तो आप देखो यहाँ पे थीम्ड आइकन दिखाई नहीं दे रहा, बट डोंट वरी, अगर आप इनके थीम पे जाओगे तो आपको यहाँ पे थीम का फुल्ली सपोर्ट देखने को मिल जाता है, जो कि आपको recommended theme, super icon, widget, ringtone, fonts, always on display वगैरह सब कुछ है जो दिखाता है। तो जो भी आपको सही लगे वो आप सिंपल यहाँ से डाउनलोड करके जो यूज कर सकते हो और ये वर्किंग है। जैसे कि मैंने एक दो अप्लाई कर रखा है। अब इंटरनेट मेरा काफ़ी स्लो चल रहा है, पता नहीं क्या फिर से वाईफाई में लफड़ा आ गया है, जिसकी वजह से यहाँ पे लोड होने में थोड़ा टाइम ज़रूर ले रहा है। और यहाँ पे आप देखो मोस्टली ऐप के जो आइकन है ना उसके अंदर आपको एनिमेशन देखने को मिल रहा है। तो जो मैंने थीम यहाँ पे अप्लाई किया है ना यार, मुझे रियल में पसंद आया क्योंकि स्पेशल आइकन सपोर्ट यहाँ पे मिलता है। बाकी यहाँ पे वॉलपेपर एंड स्टाइल के अंदर वही सिमिलर चीज़ें देखने को मिलती है, जहाँ पे एलीट का एक खुद का है जो आपको वॉलपेपर देखने को मिल जाता है, बाकी ज़्यादा कुछ है नहीं। यहाँ पे थोड़ा सा एक्स्ट्रा कस्टमाइजेशन आपको एलीट की तरफ से मिल जाते हैं, जैसे कि लॉक रिफ्रेश रेट है, कलर नोटिफिकेशंस वगैरह है। यहाँ पे ओल्ड आप चाहो तो पावर मेन्यू को इनेबल कर सकते हो, जबकि बाय डिफॉल्ट आपको एक्स्ट्रा देखने को मिल जाता है। बाकी प्राइवेसी डॉट आइकन वगैरह है, सिक्योर जगह पे स्क्रीनशॉट क्लिक कर सकते हो। यहाँ पे छोटे मोटे रो एंड कॉलम नोटिफिकेशंस वगैरह को आप मैनेज कर सकते हो, जो कि यहाँ पे ऑप्शन मिल जाते हैं। बाकी सब कुछ काफ़ी हद तक यहाँ पे सिमिलर मिलता है। लेकिन इसके अलावा यहाँ पे आप देखो कि आपका जो सुपर आइकन है ना वो वर्किंग रहेगा। मैंने नोटपैड को एक नया लुक दे रखा है, तो यहाँ पे आपका विजेट सपोर्ट तो मिलता ही मिलता है, लेकिन यहाँ पे सुपर आइकन भी आप यूज में ला सकते हो। तो पेड वाले विजेट्स आपके वर्किंग रहते हैं, तो यहाँ पे टेंशन लेने की आपको जो ज़रूरत नहीं पड़ती। तो ये चीज़ मुझे अच्छा लगा जो कि यू के अंदर देखने को नहीं मिलता, जबकि एलीट में मिल जाता है। साथ ही साथ यहाँ पे आपको एडवांस लॉन्चर प्रोवाइड किया गया है, जो कि हॉरिजॉन्टल और वर्टिकल दोनों दिया गया है, यानी टू इंटू वन और वन इंटू टू, जो कि यू के अंदर दिखाई नहीं देता बट एलीट के अंदर है। और थोड़ा सा यहाँ पे एक्स्ट्रा जो कस्टमाइजेशन है ये भी आपको यहाँ पे देखने को मिल जाता है, जो कि हमें यू पे नज़र नहीं आता। तो ये चीज़ थोड़ी बहुत एक्स्ट्रा हमें मिलती है यू के कंपैरिजन में। बट स्टेबिलिटी की बात करें तो दोनों काफ़ी अच्छे खासे हैं और यू पे लोग थोड़ा ज़्यादा ट्रस्ट करते हैं एलीट के कंपैरिजन में। तो अपने अपने ट्रस्ट और इंटरेस्ट की बात है, तो आपको जो अच्छा लगे वो उसके साथ आप जा सकते हो। मैं ये नहीं कह रहा फोर्स कि आप एलीट के साथ ही जाओ, बट ये मुझे थोड़ा अच्छा लगता है तो मैं आपको यहाँ पे जो शो कर रहा हूँ, बट मर्जी आपकी होगी कि क्या आपको करना है। और यहाँ पे जो डिफ़ॉल्ट कैमरा है वो सिस्टम डिफ़ॉल्ट वाला है, कोई लाइका वगैरह से रिप्लेस नहीं करा गया। यहाँ पे आपको मिल जाता है MIUI का डायलर वगैरह, और जो विजेट सपोर्ट है वो सेम यू वाला ही देखने को मिलता है, यानी ट्रांसलेट वर्जन है। तो यहाँ पे जो आपको यू में देखने को मिलेगा वही चीज़ आपको यहाँ पे भी जो देखने को मिल जाती है। बाकी यहाँ पे और भी ज़्यादा कुछ दिया नहीं गया है, जो कि मुझे ठीक लगा। वहीं पर हम अपने गैलरी के अंदर आते हैं जहाँ पे सारे टेस्ट रिजल्ट वगैरह है, तो चार्जिंग स्पीड यहाँ पे मैं कहूँगा इसका मुझे उतना अच्छा नहीं लगा, मे बी मैंने डाला था उसके बाद चेक किया इसकी वजह से, बट बाद में आपको सही देखने को मिलने लगा क्योंकि यहाँ पे हमेशा चार्जिंग अच्छा ही देखने को मिलता है। अन टू स्कोर इस बार काफ़ी सही देखने को मिला और वर्जन यहाँ पे 10.0 है, जबकि गीकबेंच यहाँ पे काफ़ी वीक मुझे लगा है, चाहे वो सिंगल हो या मल्टी हो, दोनों में डाउन साइड देखने को मिला। तो इसमें इंप्रूवमेंट की जरूरत है। वैसे भी पोको के अंदर हमेशा एफ फोर पे गीकबेंच हमेशा डाउन साइड रहता है, पता नहीं क्यों क्या लफड़े हैं पोको का गीकबेंच के साथ। और 100 पे डालने के बाद नॉर्मल सीपी टोटल काफ़ी लाजवाब आया है और बहुत कम ही रेयर केस में ही जो हमें नॉर्मल तरीके से अच्छा रिजल्ट देखने को मिलता है, जो कि आप देखो दो लाख पचास हज़ार मैक्स है और मिनिमम यहाँ पे दो लाख सैंतीस हज़ार और नो सी पी टोटल यहाँ पे डिडक्ट हुआ है। I know कि 870 का रिजल्ट यहाँ पे आपको एक्यूरेट नहीं दिखाई दे रहा होगा, बट आज के टाइम में मैंने बहुत सारे फ़ोन देखे हैं जो कि नए लॉन्च हो रहे हैं जिनमें गेम टोर में उतना पावर नहीं रहता, बस नाम नाम का होता है, उनमें नॉर्मली चेक करने के बाद इतना ही स्कोर आता है। यहाँ तक कि भाई हायर एट जेन वन वाले में, मैं कुछ डिवाइसेज मैंने देखा है उनमें भाई बहुत वीक स्कोर देखने को मिलते हैं, पता नहीं क्यों कैसे क्या। लेकिन यहाँ पे जैसे गेम टर्बो को ऑन करते हैं परफॉर्मेंस फ्लाई होता है और यहाँ पे आप देखो पूरा का पूरा 870 का पावर आपको नजर आता है, जो कि आप देखो 3,35,000 मैक्स और मिनिमम यहाँ पे 3,06,000 है। और इस टाइप के ग्रीन स्क्रीन वाला पूरा अन टू स्कोर दिखना वो भी किसी भी नए स्मार्टफोन के अंदर रेयर केस में ही बाई चांस देखने को मिलता है, हमेशा थ्रोटलिंग ही रहता है। बट इस मामलों में मैं कहूँगा भाई Xiaomi की चीज़ें अच्छी है। गेम टर्बो स्पेशली मुझे पसंद आता है बाकी अदर कंपनी के मामले में, क्योंकि बाकी सबका गेम टर्बो है ना बस नाम नाम का रहता है, परफॉर्मेंस बटन वगैरह, लेकिन यहाँ पे रियली में काम का रहता है। वहीं पे बैटरी ड्रॉप की बात करें तो 69 के बाद मॉर्निंग में आता है ये 66, यानी फुल लाइट में 3% का बैटरी ड्रॉप हुआ है। और ये जो स्टैंड बाई टाइमिंग है सेवन आवर्स थर्टी एट मिनट, यानी साढ़े सात घंटे में 3% का बैटरी ड्रॉप है। और रही बात यहाँ पे कैमरा वगैरह तो हमारा काम कर रहा है, डिवाइस सर्टिफाइड आपको मिलता है, एल वन का सपोर्ट आपको मिल जाता है जो कि अच्छा लगा। और वहीं पे फोटो स्टोरेज की हम बात करें क्या यहाँ पे अनलिमिटेड मिलता है या लिमिटेड, तो चलिए वो भी देख लेते हैं। तो यहाँ पे आप देखो फोटो स्टोरेज भी आपको यहाँ पे अनलॉक मिल जाता है जो कि मुझे काफ़ी सही लगा। बाकी यहाँ पे अगर वॉल्यूम पैनल की बात करें तो यहाँ पे एक्स्ट्रा इफेक्ट्स भी है जो अनलॉक किया गया है। पावर मेनू भी आपको एडवांस मिल जाता है और इसका बूट एनिमेशन रिसेंटली चेंज हुआ है तो वो भी देखने में अच्छा लगता है। तो यहाँ पे रोम में मुझे हर एक चीज़ काफ़ी ज़्यादा सही लगी है, बट डिपेंड करता है आपके ऊपर कि आप इसे यूज करना चाहते हो या नहीं, क्योंकि मेरे तरफ से ये रिकमेंडेड है जो होगा। और रही बात डालना कैसे, तो सेम जैसे यू का रोम हाइब्रिड आता है वैसे इनका भी रोम हाइब्रिड आता है। तो आप या तो टी डॉलर पी से फ्लैश कर लो या इसे अनजिप करके बैट फाइल को रन कर दो, आपके फ़ोन के अंदर डल जाएगा। तो इंस्टॉलेशन का प्रॉपर गाइड वीडियो आपको मिलेगा डिस्क्रिप्शन में, जिसे चेकआउट करके आप अपने फ़ोन के अंदर ईजिली जो इंस्टॉल कर पाओगे। और यह है इसका बूट एनिमेशन जो कि पहले से थोड़ा बेटर अब दिखाई देता है। सो मैं मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में। थैंक्स फॉर वॉचिंग और प्लीज़ शेयर करना ना भूले इस वीडियो को अपने सोशल मीडिया वगैरह पे। और हाँ, एक चीज़ मैं यहाँ पे मिस कर गया, वो है इसका जो थीम जो कि मैं यहाँ पे यूज कर रहा हूँ, क्योंकि बाद में ध्यान रहता नहीं, मैं आपको दिखा देता हूँ, अगर पॉसिबल हो तो फाइंड कर लेना, क्योंकि चाइना लैंग्वेज में होते हैं तो मिलना थोड़ा मुश्किल रहता है, बट आप देख लो। ये है थीम जो कि मैं यूज कर रहा हूँ, जिसका नाम अरे अभी शो कर रहा था, अब पूरा का पूरा चाइना में हाँ आ गया, सी एच ई एन है। ये थीम आप सर्च कर लो और अप्लाई कर लो, आपको आइकन एनिमेशन वगैरह देखने को मिल जाएंगे। आपकी मर्जी हो तो यूज़ करो, अदरवाइज जस्ट इग्नोर कर लो।